नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती बर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Green Garden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों, आज मैं एक ऐसी बात बताऊंगी जो शायद कुछ लोगों को नहीं पता है कि अगर हम एक बार मिर्ची लें और सालों साल मिर्ची किस प्रकार लें, इस विषय में मैं बात करूंगी। तो चलिए दोस्तों। और दोस्तों, ये हमारी एक छोटी चिड़िया है और उसी ने यहाँ घोंसला बनाया है। तो ये देखो, ये पानी बहुत आ रहा था, दो तीन दिन लगातार पानी बारिश हो रही थी, तो बेचारी चिड़िया भीग रहे थे, बच्चे भीग रहे थे, तो मैंने ये बोरी लगा दी। और मैं आपको बताती हूँ कि ये इसको दर्जी चिड़िया भी बोलते हैं। इसके जो घोंसला रहता है सिलकर बनाती है और इसमें बहुत ही छोटे छोटे से तीन बेबीज़ हैं, शायद देख दिखा पाऊँ मैं आप लोगों को। ये देखिए, बहुत ही छोटे छोटे से बेबीज़ हैं इसमें, बच्चे हैं चिड़िया के, तीन हैं। मैं इसको ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करूँगी। तो दोस्तों ये देखिए, और दोस्तों यही जो मैं मिर्ची के बारे में बताऊंगी उसी वैसे ही ट्रीट आप इसमें भी कीजिएगा। वो देखिए चिड़िया आ चुकी है बच्चों को दाना खिलाने के लिए, देखिए वो उड़ के गई है। हाँ दोस्तों, तो मैं बात कर रही थी कि देखिए इसमें ये जो बैगन है इसमें कीड़े लग गए थे, इसकी भी मैंने कटिंग कर, कर दी थी। और ये देखिए कितने सारे फ्लावर आए हैं इन सारे बैगनों में, और बैगन भी बन रहे हैं, हर एक प्लांट में बैगन भी बन रहे हैं। ये देखिए छोटे छोटे से बैगन आपको दिख रहे होंगे और हर एक में कली है, बैगन है और फूल भी आ रहे हैं सभी में। ये देखिए छोटे छोटे से हर एक बैगन में, ये देखिए अंदर भी देखिए आप। और इसको ये बहुत लंबे लंबे हो गए थे, सबकी मैंने कटिंग कर दी थी, प्रूनिंग कर दी थी छोटी छोटी। और ये मिर्चियाँ देख लीजिए, ये मिर्ची को मैंने कम से कम चार बार ले चुकी हूँ मैं, और फिर भी इसमें मिर्चियाँ देखिए कितनी भरपूर मिर्चियाँ हैं इसमें। और अब मिर्ची क्योंकि अब ये थोड़ी सी ख़राब हो रही है, ये देखिए इसके पत्ते ऐसे हो रहे हैं। ये देखिए ये सभी में कितनी सारी मिर्चियाँ लगी है, ये देखिए। और ये मिर्चियाँ एक बार एक बार नहीं, मैं तो ये चौथी बार तोड़ रही हूँ, चौथी पांचवी बार। जब भी मैं मिर्ची तोड़ती हूँ उसके बाद मैं खाद डाल देती हूँ, govar khad डाल देती हूँ।
और फंगिसाइड डाल देती हूँ, दवाई डाल देती हूँ ताकि ये पेड़ ख़राब ना हो। लेकिन इस बार काफ़ी तीन चार बार हम ले चुके तो इसमें फिर से हम फल लेने के लिए इसमें क्या करना चाहिए? क्योंकि मिर्ची का एक ऐसा प्लांट है कि हम एक बार एक साल लगाएँगे तो कम से कम सालों साल इसकी मिर्चियाँ चल जाएगी और ये प्लांट चल जाएगा। सॉरी, मैं बोलना चाह रही थी कि प्लांट चल जाएगा, मिर्चियाँ तो खैर नहीं चलेगी, लेकिन हम इस प्लांट में क्या काम करें तो कि हम ये इसमें मतलब और डबल से भी अब ये ठंड का मौसम आएगा, उसमें भी हम मिर्चियाँ ले सकेंगे। अभी तक के तो ये बारिश के मौसम में, गर्मी के मौसम में सालों साल मिर्चियाँ लेते रहते हैं। तो पहले तो मैं ये सारी मिर्चियाँ तोड़ लूँगी, उसके बाद मैं आपको बताऊँगी। मिर्चियाँ भी देखो दोस्तों, कितनी लंबी लंबी मिर्चियाँ हैं, ये देखिए। और ये पकने के कगार पे हो गई है तो मैं इसकी सारी मिर्चियों को तोड़ लूँगी और फिर मैं उसका इलाज बताऊँगी कि क्या करना चाहिए। दोस्तों, ये मेरा पिछले बार का है ये प्लांट, और ये देखिए इसमें भी मिर्चियाँ हैं, मैं सारी मिर्चियाँ तोड़ लेती हूँ। दोस्तों, कुछ मिर्ची का पेड़ ऐसा होता है जिसमें मिर्चियाँ ऊपर की तरफ से लगी रहती है, इस प्रकार ऊपर की दिशा में लगी रहती है। और ये देखिए एक ही प्लांट में कितनी मिर्चियाँ लगी हुई है। और कुछ मिर्चियों के प्लांट ऐसे होते हैं कि जिसकी मिर्चियाँ फल लगने की दिशा एकदम लटकती हुई रहती है। जैसे ये मिर्चियाँ हैं जो ये लटक रही है, ये देखिए ये कितनी मिर्चियाँ हैं, ये इस प्रकार लटक रही है। और एक वैरायटी ये है कि जिसमें मिर्चियाँ खड़ी ऊपर की तरफ रहती है। ये देखिए ये मिर्चियाँ सारी ऊपर की तरफ है। वैसे मिर्चियों की तो बहुत सारी वैरायटी रहती है, गोल मिर्ची भी रहती है, मोटी भी रहती है और शिमला मिर्च जैसी भी रहती है। तो दोस्तों ये देखिए ये सारे प्लांट में से मैंने ये मिर्ची तोड़ ली और ये कितनी सारी मिर्ची निकली है। ये करीबन एक किलो मिर्चियाँ हैं, ये देखिए। और इसमें पक्की वाली भी है और बड़ी छोटी सभी प्रकार की है। ये इतनी सारी मिर्चियाँ हमें खाने को मिली है। <laughs> तो ये काफ़ी दिन चल जाएगी, करीबन एक हफ़्ता तो हो ही जाएगी, क्योंकि हमारी फैमिली भी थोड़ी सी बड़ी है। और फिर हमें क्या करना है कि हमने सारे प्लांटों की मिर्ची तोड़ ली है और अभी ये ख़राब सा हो रहा है। और फिर से हम इसको इसी काबिल बनाने के लिए हम इस प्लांट पे क्या करेंगे कि जितनी भी है इसकी जो बड़ी बड़ी स्टेम है उसको ये देखिए टूट भी गई, तो इसको सबको हम थोड़ी थोड़ी प्रूनिंग कर देंगे ये जैसे ये यहाँ का हिस्सा हो, हो, हो रहा है, ये निकल रहा है, ये वाला हिस्सा काट देंगे, यहाँ से ये वाला हिस्सा काट देंगे, ये यहाँ से जो ऊपर ऊपर का है हिस्सा है वो सारा काट देंगे, काट देंगे हम नोड एरिया से इस प्रकार। ये देखिए, क्योंकि कोई भी प्लांट है और फल देने के बाद थकान हो जाती है, जैसे हम काम कर लेते हैं तो हमें भी थकान होती है, तो इसी प्रकार प्लांट भी है, जब इसमें फल दे चुका रहता है तो फिर उसके थोड़े दिन तक इसमें फल नहीं आते हैं। इस प्रकार सारा काट लीजिए ये, और सभी प्लांट में यही काम कीजिएगा। अगर आपके और भी प्लांट है मिर्ची के तो सारे प्लांट को इस प्रकार से थोड़ा थोड़ा सा काट काट लीजिएगा। ये इस प्रकार, ये देखिए, ये हमने छांट दी, ऊपर ऊपर की सारी स्टेम छांट दी है। वैसे तो मेरे बहुत सारे प्लांट हैं, मैंने अभी ये दो तीन प्लांट काट के बताया आपको। ये देखिए ऊपर ऊपर की जितनी भी ख़राब पत्ती थी और जितनी भी ऊपर की स्टेम थी सारी काट दी। फिर हम क्या करेंगे कि गमले की अच्छी से सफाई कर लेंगे और गुड़ाई कर लेंगे। चारों तरफ से हम ऐसे गुड़ाई कर लेंगे और फिर उसमें हम गोबर खाद देंगे। गोबर खाद सबसे अच्छा होता है, तो हम चारों तरफ दो तीन मुट्ठी, जितना भी आपका जैसे बड़ा गमला है तो तीन चार मुट्ठी काफ़ी होती है, और अगर छोटा गमला गमला है तो आप दो मुट्ठी डाल लीजिए। इस प्रकार चारों तरफ से आप गोबर खाद डाल दीजिए और फिर उसको फिर से ऐसे मिक्स कर दीजिए चारों तरफ से। गुड़ाई करने का आ, सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि बीच में हम रूट्स को डिस्टर्ब ना करें, बस आसपास ही करें तो ज़्यादा सही है, क्योंकि अगर रूट डिस्टर्ब हो जाएगी, रूट अगर निकल जाएगी इसकी गमले प्लांट की, तो प्लांट हमारा ख़राब भी हो सकता है। चाहे तो आप हाथ से भी इस प्रकार ऐसे बिछा सकते हैं और फिर आप पानी डाल दीजिए। अगर आपकी मिट्टी सूखी है तो आप पानी डाल दीजिए, और अभी तो बारिश का सीज़न है तो मेरे यहाँ की मिट्टी तो गीली है तो मैंने नहीं डाली है, थोड़ी थोड़ी सी सूखी है, मतलब ड्राई है, अपने मॉइस्चर है इसमें, इस मिट्टी में। तो इस प्रकार आप गोबर खाद डाल दीजिए और फिर इसको आराम करने दीजिए, मतलब इसमें अभी कोई फल फूल नहीं। और ये एक महीने के बाद में फिर से इसमें, और प्रूनिंग करने का एक फ़ायदा ये भी है कि अब इसमें जब कटिंग हो गई तो इसमें नई नई स्टेम निकलेगी और नई नई स्टेम से फिर नए नए फूल आएंगे, नए नए फल आएंगे, फिर से हमारी जो मिर्ची का प्लांट है तरोताज़ा हो जाएगा और फिर से फल देने लायक हो जाएगा, बिल्कुल इन्हें तैयार हो जाएगा।
तो दोस्तों ये ट्रिक आप भी आजमाएं तो आप भी सालों साल एक ही प्लांट से आप भी सालों साल मिर्चियाँ ले सकते हैं और अपने घर में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में बस इतना ही। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों, thank you.